वडोद्रा शहेर ना अलकापुरी विस्तर मा अर्बन फूड फॉरेस्ट आवेलू छे जिया तमाम प्रकरना फॉर्ड फुल सागबाजी उगाडवामा आविया जे आविसे वदू महीती आपने परियावरण प्रेमी रीना राज रस्तोगी जणाओ छे die आव देखा है वह फॉरेस्ट में होता है जंगल में होता है और अरबन मतलब सिटी ही, तो सिटी के अन्दर जब बहुत सारे पेडों को सबजीों को फलों को मिलाकर जनेमिक जन्गल बनाया जाता है तो ऊसको अर्बन फॉरेस्ट यह हमारा जो प्रोजेक्ट है अराउंड वन वन ना हाफ यर ओल्ड है, मतलब डेढ़ साल पुराना है, और इसको हम एक पैंडेमिक बेभी बोल सकते हैं, कोविट के टाइम में कुछ ऐसा था, गार्डिंग शुरू से ही मेरा पैशन रहा है, और मेरे घर में भी छोटी- जियां होगाती थी, तो कोविट के टाइम में हम सब ही लोग फ्री थे, लखीली मेरे दोनों बच्चे दोनों बाहर पढ़ते हैं, वो भी यह आए वे थे, हस्बंड भी थोड़ा रिलेटिवली प्री थे, तो मेरे पास एक ग्रेप का वाइन था घर में, उस पर फल आया, तो सब मुझे रगा कि अगर ज्यादा और इसमें फल लेने, तो कैसे ले सकते हैं, तो फिर मैंने पढ़ा, कुछ लोगों से पूछा, तो उन्होंने बोला, इसको कहीं आप जमीन में लगाओ, तो आपको और भी अच्छी क्रॉप में लेगी, तो तभी हमारे पास जमीन ब से 125 के जितनी इसपेसिय्ज हैं, और गाडनिंग पैशन सा. इसके लिए, especially मैने एक पर्मकिल्चर करके, एक कर्स किया, पर्मकिल्चर मिन्स पर्मानिन टेरिक्टर, और पर्मकिल्चर की जो ठीयोरी है, वो ऐसे ही ठीयोरी है, जो आप जितने ज्यादा प्लांटच्स एक सा होता है तो सेम स्थियोरी सेम कॉंसेप्ट को पढ़के हमने यहां पर एपलाई किया तभी अर्बन फूट फॉरेस्ट बना और यही रीजन है कि आज इतने छोटे से एरिया में हमारे पास तौस और से ज्यादा है और इसके बेस्ट पार्ट है कि हमको रिजर्ट भी मिल रहे हैं और किसी तरह की कोई खाथ और किसी तरह का कोई क्यामिकल डालने की जवरत में देखिए यह एक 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 एजुकेशनल स्पेस है और जब मैंने बनाया था मतलब एक माइंड में तो था ही शुरू से लखी ली लखी ली बोलो कि कोविड आया और वह एक सपना उस टाइम पर पूरा हुआ कॉंक्रीट के बीच में बनाने का वही रीजन है कि चारो तरफ कॉंक्रीट है लेकिन हमारे पास कहीं भी ग्रीन स्पेस नहीं है तो हम चाहते हैं कि लोग इसी तरह के green space उनके पास जो भी area है तो develop करें, महां बैटें और खुली हवा में सांस लेके एक ecosystem develop करें मैंनेजर से आपको बताया कि हम चाहते हैं कि हम सब लोगों को सिखाएं अधिकतर लोगों को क्या होता है कि नहीं शाहर में तो कुछ उपता ही नहीं है दूसरा क्या होता है यह हमारे यह नहीं चलेगा तो हम उनको यहीं दिखाना चाहते हैं कि आप यहां के देखो यह city के ए इंकल्केट होनी चाहिए कि नहीं मुझे उगाना है जैसे हम रोज ब्रश करते हैं रोज उटके एक्सरसाइज करते हैं तो सिम यह भी एक लाइफ का पार्ट होना चाहिए कि जितना स्पेस है उसको कवर करके रखो अभी धीरे जैसे जैसे धर्याली खतम होती जा रही है हमार अपने पुराने काइम में पहुंच रहेंगे तो यह हमारा परपस है कि लोगों में एक अवेर्नेस लाएं एक जागरुपता लाएं जितनी जगा है उसके कुछ ना कुछ आप लगए यह कॉंसेप्ट है वह एक सेल्फ सस्टेनेबल सिस्टम है इसमें हम ऐसा कुछ एक मतल पानी डालना या फिर कुछ ऐसा एक्स्ट्रा लगता है कि जैसे काबिज है काली फ्लावर है उनको ज्यादा खानी की ज़रत होती है तो इसके लिए जो हमारा कंपोस्ट बनता है तो वह कंपोस्ट डाल देते है तो ओवरॉल अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आप एक से द स्ट्रॉबेरीज बड़ोधना में नहीं होती है तो हम स्ट्रॉबेरीज उगा रहे हैं और इसके अलावा जिससे दूसरी चीजे देखेंगे ब्रोकली के भी लोगों को बहुत अच्छे रिजर्ट नहीं मिलते है और बेस्ट पार्ट है लोग गन्ना देख के खुश हो जा देखें एक तो हमारी क्या थियोरी है हम हमेशा बिलीव करते हैं सीजनल इस रीजनल जो चीज़ सीजन में होती है उसको गाई है तो उसके आपको रिजल्ट भी मिलेंगे पैस्की अटाइब भी नहीं होगी समेथी पालर तूर मूली आपने हमारे स्ट्रॉबेरीज भी दे उसमें इंप्रूब्मेंट हुई है नेक्स टाइम अगर हम शायद दूसरी जगा स्पेस चेंज करके देखेंगे तो में भी वो चीज ना भी हो तो यह एक लर्णिंग प्रोसेस है जो कि कंटिनिस चलता रहता है उसमें नया एक्सपेरिमेंट उसको इंप्रूव करना ही हो बहुत ज्यादा कुछ नया उगाना या यह नहीं हो हुए